ये video science class nine chapter three का पार्ट वन है। इसके पहले चैप्टर में हम लोगों ने पढ़ा था कि हम आजू बाजू जो भी चीज़ें देखते हैं, उन्हें हम लोग क्या बोलते हैं? मैटर। और फिर हम लोगों ने देखा था कि ये मैटर अलग अलग रूपों में पाया जाता है, जैसे एलिमेंट्स के रूप में, कंपाउंड्स के रूप में, मिक्सचर के रूप में। और फिर हम लोगों ने जब इसका और स्टडी किया, हम लोगों को पता चला कि अल्टीमेटली यह मैटर एलिमेंट से ही मिलके बना होता है। इसका यह मतलब हुआ कि जितने भी कंपाउंड हो गए या जो भी मिक्सचर है, वो अल्टीमेटली किससे मिलके बना होता है? एलिमेंट से मिलके बना होता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, यह पीरियोडिक टेबल और यहाँ पर 118 एलिमेंट्स को दिखाया गया है। तो हम अपने आजू बाजू जो भी चीज़ देखते हैं, जिनको हम पदार्थ कहते हैं, वह अल्टीमेटली किससे बना होता है? इसी एलिमेंट से मिलके बना होता है। जैसे कि मैंने उदाहरण भी आपको दिया था कि मान लीजिए आप वाटर देखते हैं तो वाटर किससे बना है? हाइड्रोजन से। और किससे बना है? ऑक्सीजन से। इसी प्रकार से मान लीजिए आप अपने आजू बाजू एक स्विच देख रहे हैं तो वह स्विच उसमें एक फॉर्मल्डिहाइड क्या होता है? कंस्टिट्यूएंट होता है। तो वह भी देख सकते हैं आप कि वह किससे बना है? एलिमेंट से बना है, कार्बन से बना है, ऑक्सीजन से बना है। तो ये सब क्या है? एलिमेंट। तो ऐसे ऐसे बहुत सारे उदाहरण मैंने बताए थे आपको। अल्टीमेटली जब मैटर को आप देखेंगे तो पता चलेगा कि वह इन्हीं एलिमेंट से मिलके बना हुआ है। ये मैंने आपको पहले के चैप्टर में पूरा विस्तृत बताया है। तो चलिए अब हम लोग अपने चैप्टर की ओर चलते हैं। तो हम लोगों ने क्या देखा? मैटर अल्टीमेटली किस चीज़ से बना है? एलिमेंट से। अब हम लोग देखेंगे कि एलिमेंट, जैसे कि मान लीजिए आयरन, तो आयरन का यदि आप एक ब्लॉक ले लेंगे, एक बहुत बड़ा टुकड़ा लेंगे, तो अब यह, इसे तो हम लोग एलिमेंट मानेंगे, या फिर सोना हो गया, चांदी हो गया, कोई भी एक एलिमेंट लेंगे आप, तो अब यह एलिमेंट किस चीज़ से बना हुआ है? तो यह छोटे छोटे पार्टिकल से मिलके बना है, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं? एटम। और उसके बाद ये एटम किस चीज़ से बना है? तो वह बना है इलेक्ट्रॉन से, प्रोटॉन से और न्यूट्रॉन से। तो इस चैप्टर में हम लोगों को इसके बारे में पूरा डिटेल में पढ़ाया गया है और इस चैप्टर का नाम है ATOMS AND MOLECULES। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं आगे अपने चैप्टर की ओर। Ancient Indian and Greek philosophers have always wondered about the unknown and unseen form of matter. The idea of divisibility of matter was considered long back in India. Idea of divisibility, idea of divisibility कहने का मतलब है कि जो पदार्थ हम अपने सराउंडिंग में देखते हैं उसको यदि डिवाइड किया जाए, डिवाइड किया जाए तो अल्टीमेटली वह कौन सा छोटा पार्टिकल है जिससे वह पदार्थ बना है। यही वह डिविजिबिलिटी का आइडिया है। Of matter was considered long back in India. Around 500 BC an Indian philosopher Maharshi Kanada postulated that if we go on dividing matter we shall get smaller and smaller particle. यहाँ मैटर को उन्होंने पदार्थ कहा था। Ultimately, a time will come when we shall come across the smallest particle beyond which further division will not be possible. He named this particle परमाणु। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर महर्षि कणाद का नाम लिखा गया है, जिन्होंने पॉस्टुलेट दिया था कि यदि पदार्थ को हम उसके सूक्ष्मतम कण में तोड़ना चाहें, उसको एकदम स्मॉलेस्ट पार्टिकल में तोड़ना चाहें, तो अल्टीमेटली जो पार्टिकल मिलेगा उसका नाम उन्होंने परमाणु रखा। और उन्होंने यह भी बताया कि इसके आगे इसको तोड़ना संभव नहीं है, इसको डिवाइड करना संभव नहीं है, इसको ब्रेक करना संभव नहीं है। Another Indian philosopher Katyayana elaborated this doctrine, और एक दूसरे फिलोसफर कात्यायना ने इसे और आगे इलाबोरेट किया, इसे और आगे विस्तारित किया, and said that these particles normally exist in combined form which gives us various forms of matter. और उन्होंने क्या बताया कि ये जो पार्टिकल है नॉर्मली कंबाइंड फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं और अलग-अलग पदार्थ का निर्माण करते हैं। अराउंड द सेम एरा, ठीक उसी काल में ancient Greek philosopher Democritus and Leucippus suggested that if we go on dividing matter, a stage will come when particle obtained cannot be divided further. उन्होंने भी यही बात कहा यदि मैटर को डिवाइड किया जाए, डिवाइड किया जाए तो एक ऐसा स्थिति आएगा जब उसको फर्दर डिवाइड नहीं किया जा सकता है। Democritus called these individual particle atom, और डेमोक्रिटस ने इस पार्टिकल का नाम क्या रखा, atom. All this was based on philosophical consideration and not much experimental work to validate these ideas could be done till the 18th century. 18th century के पहले ये सब सिर्फ एक आइडियाज थे, फिलोसफिकल बातें थी, इसका कोई एक्सपेरिमेंटल, इस पर कोई एक्सपेरिमेंटल वर्क नहीं हुआ था। By the end of 18th century, scientists recognized the difference between element and compounds and naturally become interested in finding out how and why element combine and what happens when they combine.
तो 18वीं शताब्दी के अंत में साइंटिस्ट लोगों ने एलिमेंट और कंपाउंड के बीच में डिफरेंस पहचाना और वे यह जानने के लिए इच्छुक हुए कि किस प्रकार से एलिमेंट कंबाइन करता है और इसके कॉम्बिनेशन से क्या होता है। तो आप देख सकते हैं लेवॉइजियर का नाम यहाँ दिया गया है। Lavoisier laid the foundation of chemical science by establishing two important laws of chemical combination. तो लेवॉइजियर का नाम दिया गया है जिन्होंने दो इंपॉर्टेंट केमिकल कॉम्बिनेशन के लॉ को दिया था। तो यहाँ से आपका पहला प्रश्न आता है जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन किसने दिया था? तो लेवॉइजियर ने दिया था। तो इन्हीं दो लॉ के साथ हम लोगों को यह चैप्टर शुरू करना है। तो यह था इंट्रो चैप्टर का, आगे हम लोग पढ़ने वाले हैं इन्हीं लॉज के बारे में। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद। यह video science class nine chapter three का पार्ट टू है और इसके पहले के पार्ट में हम लोगों ने पढ़ा था कि किस प्रकार से लेवॉइजियर ने लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन को दिया था। तो अब हम पढ़ते हैं लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन और देखते हैं वे कौन-कौन से साइंटिस्ट थे जिनके एक्सपेरिमेंटल वर्क के आधार पर लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन को दिया गया। The following two laws of chemical combination were established after much experimentation by Lavoisier and Proust. तो आप देख सकते हैं जो लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन दिया गया वह लेवॉइजियर और प्राउस्ट के एक्सपेरिमेंटेशन के आधार पर दिया गया। तो आइए देखते हैं कि ये दो लॉ ऑफ कॉम्बिनेशन क्या है। पहला है law of conservation of mass और दूसरा है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। तो आइए एक एक को करके आप पढ़ते हैं हम लोग। Is there a change in mass when a chemical change, chemical reaction takes place? तो यदि कोई केमिकल रिएक्शन होता है, जैसे मैं बता रहा हूं आपको ए से बी का केमिकल रिएक्शन किया जाता है और मान लीजिए सी और डी का फॉर्मेशन होता है, तो यह एक केमिकल रिएक्शन है या फिर बोले केमिकल चेंज है। तो क्या यहाँ पर कुछ मास में परिवर्तन होता है? यही हम लोगों को देखना है कि यदि ए और बी हम लोगों ने लिया और इसको कंबाइन कराया, केमिकल रिएक्शन कराया और इससे सी और डी का फॉर्मेशन होता है, तो यहाँ जितना मास था क्या प्रोडक्ट में भी उतना ही मास होता है? इसे हम लोग रिएक्टेंट्स कहते हैं और इसे हम लोग प्रोडक्ट्स कहते हैं। तो क्या जो रिएक्टेंट में हम लोगों ने मास लिया है प्रोडक्ट में भी उतना ही मास आता है?
तो चलिए इसे हम लोग देखते हैं एक एक्टिविटी के through. Activity 3.1, take one of the following sets X and Y of chemical. तो आप देख सकते हैं दो सेट्स ऑफ केमिकल को यहाँ दिखाया गया है, एक्स एंड वाई। जैसे कि पहला आप देख सकते हैं कॉपर सल्फेट के साथ सोडियम कार्बोनेट, बेरियम क्लोराइड के साथ सोडियम सल्फेट, लीड नाइट्रेट के साथ सोडियम क्लोराइड, इनका एक एक सेट यहाँ पर आपको दिया हुआ है। Prepare separately 5% solution of any one pair of substances listed under X and Y in water. तो आपको कोई भी एक 1 2 3 में से किसी एक पेयर को आपको लेना है और वाटर में सॉल्यूशन बनाना है। Take a little amount of solution Y in a conical flask. तो जो वाई वाला, मान लीजिए कि हम लोग ये पहला सेट बना रहे हैं, तो ये वाई जो है उसको कॉनिकल फ्लास्क में रखना है आपको, और इसमें जो सॉल्यूशन हम लोगों ने बनाया 5% इसका लेना है और वाटर का सॉल्यूशन इस प्रकार से कॉनिकल फ्लास्क में रखना है। And some solution of X in ignition tube, और एक इग्निशन ट्यूब इस प्रकार से लेना है और उसमें एक्स मान लीजिए कि पहला लिया है तो कॉपर सल्फेट का यहाँ पर आपको सॉल्यूशन रखना है। तो इस प्रकार से देख सकते हैं सॉल्यूशन ऑफ वाई है यहाँ पर और सॉल्यूशन ऑफ एक्स यहाँ पर इग्निशन ट्यूब में रखा गया है। और hang the ignition tube in the flask, इस इग्निशन ट्यूब को आपको फ्लास्क में इस प्रकार से हैंग करके रखना है थ्रेड के सहारा से। See the, see that the solution do not get mix, और इसके बाद आपको यह इस प्रकार से देखना है कि यह इसमें एक्स और वाई का ये जो सॉल्यूशन है वो मिक्स नहीं हो पाए। Put a cork on the flask, flask के ऊपर आपको एक कॉर्क भी रखना है। आप देख सकते हैं यहाँ लिखा भी हुआ है ignition tube containing solution X dipped in conical flask containing solution Y. अब जो ये पूरा सिस्टम है इसको आपको तौल लेना है। Weigh the flask its contents carefully. अब ये पूरे फ्लास्क को पूरे कंटेंट्स के साथ आपको तौल लेना है। Now tilt and swirl the flask so that the solution X and Y gets mix. अब इसके बाद क्या करना है, पहले आपने फ्लास्क को इस प्रकार से कोनिकल फ्लास्क था और उसमें इग्निशन ट्यूब था, इस तरीके से आपने इसको तौल लिया। उसके बाद क्या करना है, इस, इस ये जो इग्निशन ट्यूब है इसको आपको टेढ़ा करना है, जिसके कारण ये दोनों एक्स और वाई जो केमिकल थे वो दोनों आपस में क्या हो जाए, मिक्स हो जाए और यहाँ पर केमिकल रिएक्शन हो। तो आप देखेंगे जब एक्स और वाई एक दूसरे से मिक्स होते हैं तो उनमें केमिकल रिएक्शन होता है। और इसको आपको फिर से क्या करना है, वे करना है, मतलब तौलना है। तो आप इस प्रकार से देख सकते हैं शुरू में एक्स प्लस वाई था जिसे हम लोगों ने सिर्फ रखा था, इसे हम लोग कहते हैं रिएक्टेंट। और इसके बाद इन दोनों को जब एक दूसरे से मिलाया जाता है तो मान लीजिए कि कुछ Z बनता है, तो ये हो गया प्रोडक्ट। तो आप देखेंगे कि ये दोनों का जो वजन है, आपने जो वजन किया है तो वह दोनों बराबर होता है। क्यों बराबर होता है? क्योंकि तो इसका मतलब है रिएक्शन के पहले और रिएक्शन के बाद जो रिएक्टेंट था और प्रोडक्ट था, दोनों का मास क्या होता है? बराबर होता है। और यही हमारा law of conservation of mass भी कहता है। तो आप देख सकते हैं the law of conservation of mass states that mass can neither be created nor destroyed in a chemical reaction. तो आपने देखा कि यहाँ केमिकल रिएक्शन हो रहा है क्योंकि एक्स और वाई को हम लोगों ने मिक्स किया था तो उनमें केमिकल रिएक्शन हुआ, और उसके बाद जो प्रोडक्ट बन रहा है तो उनका मास बराबर हो रहा है। तो यही है law of conservation of mass कि यदि कोई केमिकल रिएक्शन हो रहा है तो उस केमिकल रिएक्शन में जो रिएक्टेंट्स हैं और प्रोडक्ट है उनका मास क्या होगा? बराबर होगा, ना घटेगा ना ही बढ़ेगा। मैं फिर से एक बार बता देता हूं, मान लीजिए ए प्लस बी रिएक्टेंट है और इससे सी प्लस डी आपका प्रोडक्ट बन रहा है, तो ये जो रिएक्टेंट का मास है और प्रोडक्ट का मास है ये दोनों क्या होता है? बराबर होता है, ना ही घटेगा ना ही बढ़ेगा। तो आप देख सकते हैं इस एक्टिविटी में और भी बातें पूछी गई हैं। What happens in the reaction flask, तो रिएक्शन फ्लास्क में क्या हुआ? तो एक्स और वाई के बीच में रिएक्शन हुआ था। Do you think that a chemical reaction has taken place? हाँ, एक केमिकल रिएक्शन वहां पर हुआ। Why should we put a cork on the mouth of flask? हम लोगों ने फ्लास्क, हम लोगों ने फ्लास्क के मुंह को कॉर्क से क्यों बंद कर दिया था? तो हम लोगों ने फ्लास्क के मुंह को कॉर्क से इसलिए बंद किया था ताकि हमारा एक्सपेरिमेंट सही हो पाए, ऐसा ना हो कि कुछ पदार्थ गैसियस फॉर्म में बाहर की ओर चले जाएं। तो कॉर्क से फ्लास्क के मुंह को इसलिए बंद किया गया था ताकि कोई भी पदार्थ फ्लास्क से बाहर ना जा पाए और हम लोग जो रिएक्टेंट का वजन है और प्रोडक्ट का वजन है सही सही ज्ञात कर सकें। ऐसा ना हो कि रिएक्शन के बाद कुछ चीज या फिर कुछ पदार्थ बाहर निकल जाए। यदि ऐसा होता है तो हम लोग इसके रिजल्ट को सही प्रकार से नहीं देख पाएंगे। Does the mass of the flask and its contents change? नहीं है, इसके पदार्थ का जो मास था वह चेंज नहीं होता है। तो इस प्रकार से देखा यह experiment law of conservation of mass को बताता है। तो जैसे कि मैंने इसको आपको पूरा डिटेल में बताया कि ये law of conservation of mass क्या है, तो आइए हम लोग देखते हैं law of constant proportion. Law of constant proportion क्या कहता है? Lavoisier, along with other scientists, noted that many compounds were composed of two or more elements and each such compounds had the same elements in the same proportion, irrespective of where the compounds came from.
और who prepared it. Lavoisier और अदर साइंटिस्ट्स ने नोट किया कि बहुत सारे कंपाउंड्स दो या दो से अधिक एलिमेंट से मिलकर बने होते हैं और ये जो एलिमेंट होते हैं वे फिक्स प्रोपोर्शन में होते हैं। Irrespective of where the compound came from, चाहे इसे किसी ने बनाया हो या ये कहीं से प्राप्त किया गया हो, लेकिन इस कंपाउंड में जो एलिमेंट के प्रपोर्शन है वो हमेशा फिक्स होते हैं। तो मैं इसे आपको डिटेल में समझाता हूं। चलिए, मान लीजिए आप एक वाटर का उदाहरण लीजिए, H2O। तो सबसे पहले यह वाटर क्या है? एक कंपाउंड है जो कि दो एलिमेंट से मिलकर बना होता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। तो यह वाटर आप या तो गंगा जल लें तो भी यह H2O ही रहेगा, या तो आप समुद्र से पानी उठाएं तो भी वहां पर H2O ही होगा, या तो आपके नल से पानी आएगा वह भी H2O होगा, या मान लीजिए अमेरिका में कहीं वाटर है, पानी है, तो वह भी H2O होगा। इसका मतलब क्या है कि चाहे यह पानी कहीं से आपने उठाया है, यदि आप उसे पानी मान रहे हैं, पानी आपको मानना आवश्यक है, तो वहां पर देखेंगे कि हाइड्रोजन का कितना एटम होगा, दो एटम, और ऑक्सीजन का कितना एटम होगा, वन। हमेशा यही होगा। इसी को कहते हैं लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। जबकि इसका परिभाषा थोड़ा अलग है, लेकिन समझने के लिए यही समझना है कि जब भी कोई केमिकल आपके हाथ में है, कोई पदार्थ आपके हाथ में है और आप उसे बोल रहे हैं कि यह वाटर है, पानी है, तो उसमें हमेशा हाइड्रोजन दो होगा और ऑक्सीजन एक ही होगा। यही है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। ऐसा नहीं है कि जो कुआं का पानी है उसमें H3O हो जाएगा, अमेरिका का पानी है उसमें H4O2 हो जाएगा, ऐसा नहीं हो सकता है। यदि ऐसा है तो ये फिर पानी नहीं कहा जाएगा, इसको वाटर फिर हम लोग नहीं कहेंगे, ये कुछ दूसरा चीज होगा। यही है लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन कि यदि आप किसी एक कंपाउंड को कहीं से भी एकत्रित करें या किसी भी मेथड से उसको बनाएं, तो उसमें जो कंस्टिट्यूएंट एलिमेंट्स होंगे उनका प्रोपोर्शन क्या होगा, हमेशा फिक्स ही होगा। जैसे कि मैं एक और उदाहरण देता हूं, glucose C six H twelve O six. तो यदि आप चीनी को घोल के ग्लूकोज बना रहे हैं तो भी C six H twelve O six ही होगा। यदि आप इस ग्लूकोज को रोटी से निकाल रहे हैं, आटा से निकाल रहे हैं, तो वहां भी ये C six H twelve O six ही होगा। और यदि आप इस ग्लूकोज को कोई फ्रूट से प्राप्त कर रहे हैं तो वहां भी यह C six H twelve O six ही होगा। मतलब कि इसमें जो एलिमेंट के प्रपोर्शन है वो हमेशा फिक्स रहेंगे। इसी, इसे ही हम लोग कहते हैं लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। इसका परिभाषा थोड़ा आपको अलग प्रकार से लिखना है, तो चलिए इसके परिभाषा की ओर हम लोग चलते हैं। In a compound such as water, the ratio of the mass of hydrogen to the mass of oxygen is always one is to eight. Mass के बेसिस पर आपको यहाँ पर रेशियो दिखाया गया है। जैसे कि मैं बता रहा हूं आपको, हाइड्रोजन का मास हम लोग लेते हैं वन और ऑक्सीजन का कितना लेते हैं सिक्सटीन। तो एच टू ओ यदि करेंगे हम लोग तो हाइड्रोजन का आ गया टू और ऑक्सीजन का कितना आ गया सिक्सटीन, और इसका रेशियो निकालेंगे तो आपको क्या होगा वन इज टू एट, यही लिखा गया है यहाँ पर रेशियो। यह आप आगे पढ़ेंगे किस प्रकार से मास निकाला जाता है, किस प्रकार से इसको याद भी करना होता है। Whatever the source of water, जैसे मैंने आपको बता दिया कि वाटर का सोर्स जो भी हो, वाटर आप कहीं से एकत्रित करें, यदि आप उसको वाटर कहते हैं तो अब मास के तौर पे हम लोग देखेंगे कि हमेशा हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का ratio by mass one is to eight होगा। हाइड्रोजन हो जाएगा वन और ऑक्सीजन क्या होगा एट। यहाँ मास के रूप में हम लोग रेशियो दिखा रहे हैं। Thus, if 9 gram of water is decomposed, 1 gram of hydrogen and 8 gram of oxygen are always obtained. तो ये मैं आपको आगे बताऊंगा, जब हम लोग न्यूमेरिकल करेंगे तब यहाँ समझाना थोड़ा मुश्किल है। Similarly, in ammonia, nitrogen and hydrogen are always present in the ratio fourteen is to three by mass. तो आप अमोनिया देख सकते हैं एन एच थ्री होता है और रेशियो बाय मास आपको निकालना है तो अमोनिया में एन का हो जाएगा आपका 14 और एच का हो जाएगा 3, तो बाय मास इसका रेशियो निकालेंगे तो फोर्टीन इज टू थ्री आ जाएगा। Whatever the method और the source from which it is obtain, तो आप इसको कहीं किसी भी सोर्स से निकालें तो हमेशा नाइट्रोजन बाय मास इसका रेशियो 14 होगा और हाइड्रोजन का बाय मास रेशियो क्या हो गया तीन। एटम के रूप में आप देखेंगे तो नाइट्रोजन हमेशा एक ही रहेगा और हाइड्रोजन कितना रहेगा तीन। चाहे आप कोई भी प्रोसेस से बनाएं, किसी मेथड से बनाएं, कहीं से एकत्रित करें, नाइट्रोजन हमेशा एक ही रहेगा, एक एटम, और हाइड्रोजन कितना रहेगा तीन, यदि आप उसको अमोनिया बोलते हैं तब। और बाय मास आप निकालें तो नाइट्रोजन हो जाएगा 14 और हाइड्रोजन हो जाएगा तीन, तो रेशियो निकालेंगे तो फोर्टीन इज टू थ्री होगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको यह बात अब समझ में आ गया होगा। This led to the law of constant proportion which is also known as the law of definite proportion. इसे ही हम लोग कहते हैं लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन।
या फिर लॉ ऑफ डेफिनिट प्रोपोर्शन। तो दो प्रश्न यहाँ से आ गए। पहला प्रश्न जो मैंने आपको नहीं बताया वह था law of conservation of mass किसे कहते हैं, उसका आंसर आप यहाँ से लिख सकते हैं। Law of conservation of mass states that mass can neither be created nor be destroyed in a chemical reaction. Law of conservation of mass कहता है कि मास को ना ही बनाया जा सकता है और ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। और दूसरा है आपका लॉ ऑफ कांस्टेंट प्रोपोर्शन। तो यह क्या कहता है, this law was stated by Proust as, Proust के द्वारा यह दिया गया था, ये बात आप याद रखें। In a chemical substance the elements are always present in definite proportion by mass. तो यहाँ वर्ड मास यूज किया गया है, आप इसको ध्यान रखें हमेशा। In a chemical substance the elements are always present in definite proportion by mass. तो हम, मैंने जैसे बताया कि कोई एक कंपाउंड में जो एलिमेंट्स रहते हैं वो फिक्स्ड रेशियो में रहेंगे बाय मास, या फिर बोलें कि डिफिनिट प्रोपोर्शन में रहेंगे बाय मास। तो आपको मास के रूप में उनको दिखाना है फिक्स्ड प्रोपोर्शन। जैसे मैंने बार-बार आपको बताया एच टू ओ में बाय मास इनका रेशियो क्या हो गया, वन इज टू एट। क्यों? क्योंकि हाइड्रोजन का दो और ऑक्सीजन का सिक्सटीन, और इसका आप रेशियो निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, वन इज टू एट। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। यह video science class nine chapter three का पार्ट थ्री है। The next problem faced by scientist was to give appropriate explanation of these law. तो साइंटिस्ट लोगों के सामने नया जो प्रॉब्लम था वह यह था कि इसका एक्सप्लेन कैसे किया जाए, इन इन लॉज का एक्सप्लेनेशन कैसे किया जाए। British chemist John Dalton provided the basic theory about the nature of matter. इसी के साथ ब्रिटिश केमिस्ट जॉन डाल्टन ने बेसिक थ्योरी दिया नेचर ऑफ मैटर के बारे में। Dalton picked up the idea of divisibility of matter, which was till then just a philosophy. He took the name atom as given by the Greeks and said that smallest particle of matter are atom. तो जॉन डाल्टन ने एटम वर्ड को यूज किया जो कि ग्रीक्स के द्वारा यूज किया गया था, और उन्होंने कहा कि स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ मैटर क्या है, एटम है। His theory was based on the laws of chemical combination. तो आप यहां आगे की ओर पढ़ेंगे जॉन डाल्टन का एटॉमिक थ्योरी, और उनका जो थियोरी था वह लॉ ऑफ केमिकल कॉम्बिनेशन पर आधारित था। Dalton's atomic theory provided an explanation for the law of conservation of mass and law of definite proportion. तो अभी तक वैज्ञानिकों के सामने जो परेशानी थी कि किस प्रकार से इन लॉज को एक्सप्लेन किया जाए, तो जॉन डाल्टन ने इन लॉज को एक्सप्लेन किया।
या फिर हम कहें कि जॉन डाल्टन ने law of conservation of mass, law of definite proportion का explanation प्रोवाइड कराया। According to Dalton's atomic theory, all matter whether an element, a compound or a mixture is composed of small particles called atoms. तो यह हम देख सकते हैं जॉन डाल्टन का एटॉमिक थियरी। उन्होंने उस थियरी में कुछ पॉस्टुलेट भी दिए हैं जिनको हम लोग आगे की ओर पढ़ेंगे। तो उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि जितने भी एलिमेंट हैं, कंपाउंड है या फिर मिक्सचर है, वह स्मॉल पार्टिकल से मिलकर बने होते हैं, जिसे उन्होंने क्या कहा? एटम कहा। तो आइए देखते हैं कि उनके क्या-क्या पॉस्टुलेट्स हैं जो कि एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो यहां से आपका पहला प्रश्न आता है, जॉन डाल्टन के एटॉमिक थियरी को लिखें। तो आप देख सकते हैं यहाँ जॉन डाल्टन के एटॉमिक थियरी के पॉस्टुलेट्स को लिखा गया है। तो आइए हम लोग पढ़ते हैं। All matter is made up of very tiny particles called atom. सभी प्रकार के मैटर छोटे-छोटे टाइनी पार्टिकल्स से मिलकर बने होते हैं जिन्हें हम लोग एटम कहते हैं। Atoms are indivisible particles which can not be created और destroyed in a chemical reaction. Atoms indivisible होते हैं जिनको ना ही क्रिएट किया जा सकता और ना ही डिस्ट्रॉय किया जा सकता है किसी केमिकल रिएक्शन में। Atoms of a given element are identical in mass and chemical properties. तो यदि आपके पास कोई एलिमेंट है, तो जैसा कि मैंने चैप्टर के पहले में बताया था कि एलिमेंट एटम से मिलकर बने होते हैं, तो कोई खास प्रकार का यदि आपके पास एलिमेंट है तो उसके जो भी एटम्स होंगे वो एक दूसरे के आइडेंटिकल होंगे, उनका मास क्या होगा? आइडेंटिकल होगा, उनका प्रॉपर्टीज क्या होगा? आइडेंटिकल होगा। इसी के साथ atoms of different elements have different masses and chemical properties. यदि आपके पास मान लीजिए कि दो अलग-अलग एलिमेंट हैं तो उसके जो एटम्स होंगे वो एक दूसरे से अलग होंगे, उनके मास क्या होंगे? अलग होंगे, उनके प्रॉपर्टीज क्या होंगे? अलग। तो एक ही प्रकार के एलिमेंट के एटम्स एक प्रकार के होते हैं, जबकि दो अलग-अलग प्रकार के एलिमेंट के एटम अलग-अलग होते हैं। Atoms combine in the ratio of small whole number to form compounds. तो हम लोगों ने यह भी देखा था कि एटम्स जब आपस में कंबाइन करते हैं एक फिक्स रेशियो में तो कंपाउंड्स का फॉर्मेशन करते हैं। जैसे कि H2O का उदाहरण मैं बार-बार आपको बता रहा हूं, यहां देख सकते हैं आप हाइड्रोजन का दो एटम है और ऑक्सीजन का एक एटम है। The relative number and kinds of atoms are constant in a given compound. तो एक कंपाउंड में जो एटम के नंबर हैं, रिलेटिव नंबर हैं, वो क्या होते हैं? कांस्टेंट होते हैं। तो यह है डाल्टन का एटॉमिक थियरी, जिसको एग्जाम में बहुत पूछा जाता है।
यहाँ आप देख सकते हैं कि येलो बॉक्स है जिसमें जॉन डाल्टन के बारे में कुछ बताया गया है। John Dalton was born in a poor weaver family in 1766 in England. John Dalton का जन्म कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था 1766 में एक वीवर के फैमिली में। He began his career as a teacher at the age of 12. Seven years later, he became a school principal. In 1793, Dalton left for Manchester to teach mathematics, physics and chemistry in a college. He spent most of his life there teaching and researching. In 1808, he presented his atomic theory, which was a turning point in the study of matter. तो आप देख सकते हैं कि जॉन डाल्टन ने 1808 में इस एटॉमिक थ्योरी को दिया था। तो ये कुछ बातें लिखी गई थी जॉन डाल्टन के बारे में। तो मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। मैं छोटे-छोटे वीडियोस बना रहा हूं ताकि पढ़ने में आपको आसानी हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।